नमस्कार दोस्तों, darbhanga rocks में आपका स्वागत है। दरभंगा का एस्केलेटर बंद है और अगर इसे बंद ही रखना था तो बनाया क्यों? देखिए किस तरह से लोग एस्केलेटर जो है जंक्शन पर जो लगा है दरभंगा जंक्शन पर, बूढ़े हो या महिलाएं हो, बच्चे हो, इसे आम सीढ़ी के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। ये हालत है दरभंगा जंक्शन के एस्केलेटर का, जिसे काफ़ी समय तक बनाया गया, इसमें काफ़ी वक्त लिया गया, लेकिन अब हालत ये है कि लोग इस एस्केलेटर पर इतना लंबा चढ़ रहे हैं, उतर रहे हैं और ये एस्केलेटर बंद पड़ा हुआ है। तो ऐसे में इस सुविधा का इतना पैसा लगाने का फ़ायदा क्या है? और ये वीडियो ट्वीट किया है एक यूज़र है, दरभंगा सब कैपिटल ट्विटर यूज़र है, जिन जिन्होंने लिखा है कि गज़ब ख़राब व्यवस्था है, जब लिफ्ट बंद ही रखना था तो लगाया ही क्यों? सवाल जायज़ है, क्योंकि अगर ये लिफ्ट इस तरह से या ये जो एस्केलेटर बंद रहेगा तो इसका फ़ायदा क्या है? एक और उन्होंने ट्वीट लिखा कि शो पीस के लिए बनाया गया है क्या? और दरभंगा जंक्शन पर हमेशा लिफ्ट बंद रहता है। लिफ्ट का मतलब उनका कहना है एस्केलेटर से। वीडियो में आप लोग देख सकते हैं, बच्चे, बूढ़े, बुजुर्ग सभी लोग लोगों को लिफ्ट रहने के बाद भी पैदल सीढ़ी पर चलना पड़ता है। अफसोस, तो वाकई ये अफसोसनाक है। आपको बता दें कि बहुत तामझाम के बाद, काफ़ी लंबे इंतज़ार के बाद ये लिफ्ट तैयार हुई थी। इसका जो है वो इसका उद्घाटन हुआ, कई वर्ष वर्ष लग गए इसको तैयार करने में, और जब ये चालू हुआ तो ये अपनी उपयोगिता साबित नहीं कर पा रहा है। आप साफ-साफ देखिए, पहले ये चलता था लेकिन अब ये बंद पड़ा है और इसे देखने वाला कोई नहीं है। शायद ये आवाज़ उठ रही होगी सोशल मीडिया के ज़रिए, तो शायद ये आवाज़ रेलवे के अधिकारियों तक पहुंचेगी, तो हो सकता है कि ये ठीक हो जाए। लेकिन इसकी मॉनिटरिंग लगातार हो करनी पड़ेगी और ये मॉनिटरिंग कौन करेगा ये समझ में नहीं आ रहा है। फ़िलहाल तो ये ए जंक्शन का जो ए ए वन जंक्शन का जो ये ये स्टेशन है, और भविष्य में ये वर्ल्ड क्लास स्टेशन होने वाला है, तो उसकी ये दशा और दिशा बताने के लिए काफ़ी है कि रेलवे का के अधिकारी किस तरह से इस पर इसमें पलीता अभी से लगा रहे हैं। और अगर सवाल यही उठ रहा है कि एस्केलेटर को ऐसे ही रखना था तो लगाया क्यों? एक आम सीढ़ी काफ़ी थी, एक आम फुट ओवर ब्रिज ही बना दिया, जो था पहले से वही ठीक रहता। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे। आप देखते हैं darbhanga rocks और हमारे सहयोगी bihar on spot भी। शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।